अस्सलाम वालेकुम जी, आज हमारा Lecture 4 है, इंशाल्लाह उसको डिस्कस करते हैं। उससे पहले अभी तक जो पढ़ा है कोई क्वेश्चन है तो पूछ लें फिर।
टेंडर के बारे में थोड़ा सा दोबारा बता दीजिए।
टेंडर से मुराद है जी कि <clears throat> जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं, जब उन्होंने बहुत बड़े लेवल पे कोई प्रोक्योरमेंट करनी हो और प्लस पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन मतलब सरकारी कंपनियां, अगर उन्होंने एक लाख से ज़्यादा की प्रोक्योरमेंट करनी हो तो वो टेंडर ऑफ़र करती हैं। टेंडर से मुराद है कि वो पब्लिक को जनरल ऑफ़र करेंगी कि भाई जो जो इसका सप्लायर है वो हमें गुड्स या सर्विसेज प्रोवाइड कर सकता है, अपनी ऑफ़र दे। तो इसका मतलब है कि कंपनी की तरफ से ऑफ़र नहीं आ रही, इनविटेशन टू ऑफ़र है, ठीक है, कि आप हमें ऑफ़र करें, हम आपकी ऑफ़र को जज करेंगे, उसको कंपेयर करेंगे डिफरेंट के साथ, तो जो हमें फिर मुनासिब लगा उसको हम ऑर्डर कर देंगे, ठीक है। तो tender is invitation to offer, not an offer, ठीक है। चार हमने कल डिस्कस किया था, इनविटेशन टू ऑफर होते हैं कौन कौन से? Display of goods at departmental store, उसके ऊपर जो प्राइस टैग लगे हुए हैं वो ऑफर नहीं है, वो क्या है? इनविटेशन। वो आपको कह रहे हैं कि भाई हमें ख़रीदो आके। दूसरा ऑक्शन, नीलामी। नीलामी के ऊपर भी आप आपको इनवाइट कर रहे होते हैं कि आप आके बिड करो, बोली लगाओ, ठीक है। और सर्कुलेशन ऑफ इंफॉर्मेशन, के कई बार आपको इंफॉर्मेशन सर्कुलेट की जाती है, सिंपल एक बताया जाता है कि हमारे पास ये चीज़ अवेलेबल है। इसका ये मतलब नहीं है कि आप उसको जब ऑफ़र करोगे तो वो आपको यार आप मुझे क्यों नहीं चीज़ें दे रहे, हो सकता है उसके बाद ना अवेलेबल हो, क्योंकि आप, उसने आपको ऑफ़र नहीं की, आपने उसको ऑफ़र की है। उसने आपको सिंपल क्या किया था? इनवाइट किया था। और एक और था टेंडर हो गया, सही है। तो चार, ये एडवर्टीजमेंट भी वही है ना, सर्कुलेशन ऑफ इंफॉर्मेशन है, इसी के अंदर ही वो चीज़ आ जाएगी। हाँ जी, इसके अलावा भाई कोई सवाल हो? कल हमने एसेंशियल्स ऑफ ऑफर पढ़े थे, कितने एसेंशियल्स हैं? छः एसेंशियल्स हैं, सही है। ज़रा रिपीट करें। पहला क्या है जी कि दो पार्टीज़ होनी चाहिए लाजमी, अपने आप को आप ऑफ़र नहीं कर सकते भाई, एक हो गया। सर्टन एंड वेग नहीं कोई चीज़ होनी चाहिए, ठीक है। Then may be conditional, may be लाजमी नहीं है कंडीशनल हो, मे बी है। तो अगर कंडीशनल होगी तो उस कंडीशन के साथ ही आपने उसको एक्सेप्ट करना है। अगर एक बंदे ने कहा कि यार मैं आपको एक चीज़ ऑफ़र कर रहा हूँ, या मिसाल के तौर पे जब आप लोगों की जॉब्स होती हैं तो आपको कहा जाता है यार फिफ्टीन डेज़ के अंदर आप इसको एक्सेप्ट करें या ज्वाइन करें, या टेन डेज़ के अंदर ज्वाइन करें। अब ये उन्होंने एक कंडीशन डाली हुई है, आपको ऑफ़र करवाई गई है जिसको जॉब ऑफ़र लेटर हम कहते हैं, आप हमें ज्वाइन करें लेकिन विद इन फिफ्टीन डेज़। अगर आप फिफ्टीन डेज़ के अंदर नहीं करेंगे, इसका मतलब है कि आपने वो कंडीशन मीट तो ख़त्म होगी भाई, अब वो किसी और को ऑफ़र कर सकते हैं। आप सिक्सटीन्थ डे पे जाके ये नहीं कह सकते कि भाई मेरी जॉब थी, आपने मुझे ऑफ़र करवाई थी, अब भी करवाओ। क्लियर बात? ऑफ़र रिवोक हो जाती है टाइम लैप्स होने पे, कंडीशन लैप्स होने पे। इसके बाद क्या? Invitation to offer is not an offer, सही है। और Communicated to offeree को कम्युनिकेट होना बड़ा लाजमी है, ठीक है, चाहे आपकी जनरल ऑफर हो चाहे आपकी स्पेसिफिक ऑफर हो। अगर ऑफरी जिसको कम्युनिकेट ही नहीं चीज़ की गई वो आके उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकता भाई, ठीक है।
Intention to create legal relationship.
Intention to create, आपका जो आपकी ऑफर है उसके अंदर आपका इंटेंशन जो इरादा है वो क्या होना चाहिए, टू क्रिएट लीगल रिलेशनशिप। इसका मतलब है तीन तरह के हमने पढ़ा था कि उसमें लीगल रिलेशनशिप आम तौर पे नहीं होता। कौन कौन से? सोशल, डोमेस्टिक एग्रीमेंट और रिलीजियस एग्रीमेंट, सही है। उसके अंदर आप कुछ भी कह सकते हो, बाद में मुकर जाओ, कोई मसला नहीं, क्योंकि वो इंटेंशन आपकी नहीं होती इस चीज़ की। ठीक है भाई, हो गए सारे, चलें। Then हमने कम्युनिकेशन को देखा कि कम्युनिकेशन से मुराद क्या है, आपने ऑफरी को कम्युनिकेट चीज़ करनी है, अपनी ऑफर कम्युनिकेट आपने करनी है। ये एक्सप्रेस भी हो सकती है और इम्प्लाइड भी हो सकती है। एक्सप्रेस से क्या मुराद था? वर्ड से। अब वर्ड्स आपके वर्बल भी हो सकते हैं, रिटन भी हो सकते हैं, दोनों तरह से हो सकते हैं, ठीक है जी। और एक और तरीका इम्प्लाइड, वो क्या होता है? कंडक्ट, सही है। कंडक्ट के थ्रू, आप एक्शंस के थ्रू, रिएक्शन के थ्रू, एक्सप्रेशंस के थ्रू, सही है, आप उसके थ्रू जो करते हो उसको आप क्या कहोगे? इम्प्लाइड ऑफर है भाई। अब आपने ऑफर इम्प्लाइड करवाई है, आगे से एक्सेप्टेंस भी आपकी इम्प्लाइड हो सकती है, ठीक है, वो भी इसी मोड में आगे से हो सकती है। तो फिर जब वो एक्सेप्टेंस भी हो जाएगी, ऑफर भी हो जाएगी और वो कंसिडरेशन भी है उसके अंदर, तो फिर वो क्या बन जाएगा? एग्रीमेंट बन जाएगा। अच्छा, एक बात हमने कल जो एग्जांपल ली है शू शाइनर की, कि वो शू पॉलिश कर करने का उसने आपके पाँव की तरफ इशारा किया, आपने आगे पाँव कर दिया, वर्बल नहीं था, एक्सप्रेसिव नहीं था, इम्प्लाइड ऑफर होगी। लेकिन हमने कहा कि एग्रीमेंट होने के लिए उसका कंसिडरेशन भी लाजमी है। कंसिडरेशन की तो बात ही नहीं हुई वहाँ पे, उसने तो नहीं ना पूछा कि भाई पचास रुपये लूँगा शू पॉलिश करने के, नहीं ना पूछा उसने, तो क्या ये फिर भी एग्रीमेंट हो जाएगा? लॉजिकली बताएं, मतलब होता है आमतौर पे या नहीं होता?
आमतौर पे हो जाता है। लॉजिकली नहीं होता।
आमतौर पे,
हो जाता है, लॉजिकली नहीं।
आम आमतौर पे बात हो रही है ना।
क्योंकि हर किसी को पता है तीस चालीस रुपये ही लेता है या।
उसको पता है तीस चालीस रुपए लेगा वो, ना वो पाँच हज़ार रुपया वो नहीं एक्सपेक्ट कर रहा, ना हम कोई उसको दस हज़ार रुपये देने का सोच रहे हैं। हमें पता है क्या तीस चालीस रुपये है, मतलब है कि रीज़नेबल कंसिडरेशन क्या होती है भाई, कंसिडरेशन होना लाजमी है, उसका कम ज़्यादा होना लाजमी नहीं है, सही है। पूरी बुक के अंदर, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंदर कहीं पे भी ये नहीं लिखा हुआ कि inadequate consideration is not consideration. Inadequate का मतलब क्या होता है? ना काफ़ी। जहाँ पे ये पीछे डेफिनेशन इसकी लिखी थी ना एग्रीमेंट की, उसमें कंसिडरेशन लिखी है, उसके साथ लिखो आप जाके, ये क्या लिखना है जाके, inadequate consideration is not equal to no consideration. Please ये भूल जानी है ना इस तरह की चीज़ें।
Inadequate consideration is not equal to no consideration. मिसाल के तौर पे ये मार्कर है भाई, सत्तर रुपये का मिलता है। अगर मैं उस बंदे को कहूँ कि यार ये मार्कर आप मुझे दस रुपये का ऑफर कर दो, दस रुपये का मुझे सेल कर दो, और वो एक्सेप्ट कर लेता है, कंसिडरेशन कितनी है इसके अंदर? दस रुपये और मेरे लिए मार्कर, ठीक है। अब मार्केट में कितने का बिकता है, लेकिन मैंने जब बोल के उसको दस रुपये का और उसने भी आगे से एक्सेप्ट कर ली, तो हम ये कह सकते हैं कि इनएडिक्वेट है, ना काफ़ी है, लेकिन भाई कंसिडरेशन ये स्टिल है। हो सकता है किसी भी रीज़न की वजह से हो, यारी दोस्ती की बेस पे हो, गरीब हो आप, ठीक है, उसने कहा कि चलो बनते तो नहीं है ये दस, पता नहीं इसने कहाँ से दिए हैं, कोई भी रीज़न हो सकती है ना, क्योंकि प्रैक्टिकल वर्ल्ड में सारी चीज़ें होती हैं। कोई गरीब जाता है, मिसाल के तौर पे नान चने की रेहड़ी पे गया, आमतौर पे सौ रुपये के मिलते हैं, कोई मांगने वाला चला गया, उसने कहा मेरे पास बीस रुपये हैं, वो अक्सर दे देता है ना आगे से, उसने उसको क्या कहा ये लो बीस रुपये, उसने भाई अगर वो आगे से कहे कि नहीं भाई, पहले ऑफर उसने एक्सेप्ट की है, उसने कहा बीस रुपये के दे दोगे मुझे, उसने कहा हाँ दे दूँगा, बाद में उसने कहा सोचा माइंड में कि यार ये तो नुकसान हो जाएगा, वो कहेगा कि नहीं भाई, अब एक्सेप्टेंस हो चुकी थी पहले, कोर्ट में जा सकता है वो बंदा, कहेगा कि मैंने बीस रुपये का इसको कहा था, अदालत ये नहीं कहेगी कि सौ वाली चीज़ बीस में क्यों है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कहता है कि भाई कंसिडरेशन का एडिक्वेट होना लाजमी लाजमी इनएडिक्वेट भी हो सकती, एक तो ये बात होगी, ठीक है, लेकिन कंसिडरेशन होनी लाजमी चाहिए, नो कंसिडरेशन अलाउड नहीं है, क्योंकि हमने एग्रीमेंट की डेफिनेशन में क्या पढ़ा, offer plus acceptance plus consideration, मतलब ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस से मुराद प्रॉमिस, प्रॉमिस प्लस कंसिडरेशन का होना लाजमी है। नो, नो वाले कुछ केसेस भी हैं, वो आगे जाके हम पढ़ेंगे। कुछ केसेस हैं जिसमें जैसे गिफ्ट है, फॉर एग्जांपल बताता हूँ, गिफ्ट के केस में क्या होता है, अगर आप किसी के साथ एग्रीमेंट करते हो कि भाई मैं आपको गिफ्ट दूंगा, अब गिफ्ट में ब-, आगे से तो कुछ भी नहीं ना होता, आगे से कुछ नहीं लेना होता, गिफ्ट तो गिफ्ट होता है। उस केस में नो कंसिडरेशन इन्वॉल्व है एक साइड से, लेकिन वो फिर भी एग्रीमेंट है, वो आगे डिटेल में पढ़ेंगे वो क्या होते हैं। फिलहाल आप ये समझ लें कि भाई कंसिडरेशन का होना लाजमी है, चाहे वो बहुत ही कम ही क्यों ना हो, ठीक है। और अगर किसी जगह पे कंसिडरेशन नहीं बताई हुई तो वहाँ पे क्या अज्यूम किया जाएगा, रीजनेबल कंसिडरेशन। क्या अज्यूम किया जाएगा? आप यहाँ से बाहर निकले, आपने रिक्शे वाले को रोका, आपने कहा यार ये खोखर चौक जाना है मैंने, ठीक है, रिक्शे वाले ने कहा बैठ जाओ, पैसे आपने भी नहीं एग्री किए, उसने भी नहीं एग्री किए, वहाँ पे गए हैं जी, वो बंदा आपसे दस हज़ार तो नहीं मांग सकता, आपने अपनी जेब से वही तीन चार सौ रुपया निकालना है, थोड़ी बहुत बहस हो जाएगी, ठीक है, वो शायद कहेगा यार नहीं ये कम है थोड़ा, लेकिन वो उसको मान लेगा, क्योंकि आपको पता है कि रीज़नेबल रेट ये है। आप ये भी नहीं कर सकते कि उधर जाके दस रुपये दो उसको, अनरीजनेबल है ना, ये नहीं करना, ठीक है। तो पूरे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंदर जहाँ पे चीज़ मेंशन ना हो, या तो उसने स्पेसिफिकली कह देना कि कंसिडरेशन है ही नहीं, अगर वो ये कहता है तो ये एग्रीमेंट ही नहीं है एक्सेप्ट सम इंसिडेंट, सही है, उसमें होता है। लेकिन अगर वो कहे कि भाई कंसिडरेशन है ही नहीं तो ये एग्रीमेंट नहीं हुआ, लेकिन अगर वो छोड़ देता है इस सवाल को, बस आपको कहता है ऑफर हुई थी, एक्सेप्ट एक्सेप्टेंस होगी, तो आपने अज्यूम क्या करना है कि कंसिडरेशन इसके अंदर इन्वॉल्व है, लेकिन रीजनेबल वाली, ठीक है। हर चीज़ जो ना बताइए वो रीजनेबल है, अनलेस वो क्लियरली बता दे कि नो। जैसे टाइम अगर आपको बताया जाए कि यार <clears throat> तुमने ये मुझे चीज़ बेचनी है, मैं तुम्हें पैसे दे दूँगा, सही है, चीज़ आपने ख़रीद ली है, पैसे दे दूँगा, नहीं बताया हुआ कितना, भाई रीज़नेबल टाइम जो भी मार्केट के अंदर चलता है। अगर लेट से मार्केट के अंदर ट्रेंड है कि 12 से 15 दिन, तो 12-15 दिन नहीं, अब आप तीन महीने बाद पैसे दोगे तो ये ज़्यादती है, आपने ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट किया है। जहाँ पे जो चीज़ नहीं बताई हुई उसका मतलब क्या है, रीज़नेबल। कॉलेज ने आपको कहा कि आप आके क्लासेस ले सकते हो, बताया नहीं कहाँ पे, ठीक है। अब आप जाके केस कर दो कि भाई मुझे बताया नहीं है, तो उन्होंने कहना भाई बेवकूफ़ आदमी, कहाँ पे क्लासेस होती हैं, रीज़नेबल अगर आप कॉमन सेंस यूज़ करो तो यहाँ पे होती हैं, ठीक है। तो इसका मतलब जहाँ पे चीज़ कोई मेंशन ना की हो आपने, प्लेस, टाइम, कंसिडरेशन, एनीथिंग, वो आपने रीज़नेबल कंसिडर। ये आ गई ना समझ इस बात की। इसमें मेन बात ये थी कि कंसिडरेशन का एडिक्वेट होना लाजमी नहीं है, क्योंकि कस्टमरी प्रैक्टिसेस हैं, आप बिजनेस के अंदर डिफरेंट रीजंस की वजह से कई बार बहुत ज़्यादा डिस्काउंट दे देते हो, कई बार आप मुफ्त में चीज़ें दे देते हो, ठीक है, लेकिन क्या उसके अंदर ये सारी रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो हो रही हैं तो वो एग्रीमेंट होगा, वरना वो नहीं होगा। हाँ जी, है कोई सवाल?
सर आपने कहा है कि हम रेहड़ी वाले को ऑफर देते हैं बीस रुपये वाली और अगर बाद में कहता है कि नहीं मुझे नुकसान हो रहा है और हम वो ये केस कोर्ट में लेके जा सकते हैं। तो कोर्ट में ले जाने के लिए इन्फोर्सबिलिटी होना ज़रूरी नहीं होती?
इन्फोर्सेबल ही है ना ये।
एग्रीमेंट में इन्फोर्सबिलिटी नहीं होती, वो तो कॉन्ट्रैक्ट में नहीं होती जाके।
देखें ना, बात सुने, <clears throat> सबसे पहले कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? एग्रीमेंट
प्लस
Enforceable.
प्लस इन्फोर्सेबिलिटी। इसका मतलब पहला क्वेश्चन तो है कि ये भी है या नहीं है। हमने कहा कि हमने उसको की थी ऑफर इनएडिक्वेट कंसिडरेशन के साथ, उसने पहले कह दिया हाँ भाई, ये अज्यूम ये हो रहा है कि उसने पहले हाँ किया, अगर तो वो ना करता है फिर तो वो रिजेक्शन होगी ना। उसने पहले कर दिया है एक्सेप्टेंस, मतलब क्या हो गया, प्रॉमिस। एग्रीमेंट में और क्या होता है, वो आ गई, ये क्या बन गया, एग्रीमेंट। अब आप कोई भी बिजनेस ट्रांजैक्शन का एग्रीमेंट करते हो वो बाय डिफ़ॉल्ट इन्फोर्सेबल है। हमने पढ़ा बिजनेस और कमर्शियल सारे इन्फोर्सेबल। आपने कौन सा कोई इलीगल काम किया है? दो तरह के बस नहीं होते इन्फोर्सेबल, इलीगल और इम्पॉसिबल। ये तो भाई सिंपल सी बात है, ना कोई गैर कानूनी काम है ना कोई इम्पॉसिबल है। या तो होना कि वो बंदा पिज़्ज़ा बेचता था, मैंने उसे कहा नान चने दो अभी के अभी, ये इम्पॉसिबल चीज़ है। नान चने बेच रहा था, हमने भी मांग लिए थोड़े से। आई बात समझ कि भाई इन्फोर्सेबल भी है प्लस एग्रीमेंट भी है तो कॉन्ट्रैक्ट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के तहत हम केस कर सकते हैं। हाँ जी, और कोई?
आप दोनों को आ गई इस बात की हल्की सी समझ। हमने डिस्कस ये किया है कि कंसिडरेशन जो होती है उसका कम या ज़्यादा होना मैटर नहीं करता, कंसिडरेशन का होना मैटर करता है। कुछ ना कुछ पैसे होने चाहिए, ठीक है, चाहे वो बहुत ही कम हो, वो भी क्या है आपकी कंसिडरेशन है, ठीक है। हाँ जी, और कोई सवाल? अब्दुल सबूर, कोई नहीं सवाल?
जी सर। नो सर।
चलें जी, अब आगे आ जाएं। हाँ जी,
कैफ में welcome party तो होगी।
क्या सवाल?
कैफ में welcome party होगी नहीं होगी, इररेलेवेंट।
इररेलेवेंट। ये खोखर जो के पास एक शहबाज सेठ एंड गो फर्म है, वहाँ पे अफ्तारी हो।
उधर पहुंचना, मुझे कॉल करके आना बस, ताकि मैं निकल जाऊं, ठीक है, पता लगे मैं भी आगे बहरिया दस्तरखान पे ले जाऊं, ठीक है। पता नहीं शायद welcome party हो, आइडिया नहीं है मुझे, होता है।
सर पार्टी क्यों होता था, मुझे नहीं पता वो होता था।
चलो,
सर आप एक सीनियर और मुअज़्ज़िज़ टीचर हैं, आप
वो यार वो बात लगा होगा।
मैंने अब छोटी मोटी बातें मैं पूछता नहीं हूँ ना इस तरह की। अब आपने गरीबों ने पूछ लिया तो शायद अब मैं पूछ लूँगा उनसे, तो आपको आपको मैं इन्फॉर्म कर दूँगा, होपफुली मुझे याद ही रहेगा, मैं पूछ लूँगा आजकल में, ठीक ठीक है।
पता चलेगा सही है। याद करवा देंगे आप टेंशन
आप लोगों को वो सेशन कैलेंडर नहीं आया?
सर उसमें नहीं है।
उसमें तो नहीं है।
तो बस नहीं है, ख़त्म हो भाई।
गरीब हो गए हैं राइज वाले।
ऑफ़र करवाई है ना उन्होंने, वो आपको, आपने वही एक्सेप्ट भी कर लिया, आपने उसके ऊपर कोई काउंटर ऑफर नहीं की, तो बस
पूछ तो रहे हैं।
क्या मैं भाई ये पहले था जी?
एग्रीमेंट हो गया। मेरे से नहीं ना पूछना, जिसने ऑफ़र करवाई है कम्युनिकेशन उसको होनी चाहिए। ये भी है ना, एक्सेप्टेंस किसको आपने करनी है, ये सारा कुछ प्रैक्टिकल लाइफ में यही हो रहा है। उन्होंने आपको एक ऑफ़र करवाई कि भाई आप हमें ये पैसे दे रहे हैं, बदले में हम आपको ये सर्विसेज देंगे। अब आप मुझे जवाब दे रहे हो, मैं कौन हूँ, मैंने तो ऑफ़र ही नहीं करवाई आपको। एक्सेप्टेंस किसको देनी है? उस बंदे को जाके, और वो आपने नहीं दी।
अरे वो ONLINE वाले क्या सोच रहे होंगे,
तो फिर आप नहीं करना।
ONLINE वाले क्या सोचना है,
क्या सोच रहे होंगे?
यहाँ है
वो शुक्र कर रहे होंगे। हाँ अच्छा भाई, <clears throat> चले आ जाएं इधर। अब हमने पढ़ लिया कि कब कंप्लीट समझी जाएगी कम्युनिकेशन, जब अगले बंदे की नॉलेज में आ गई है। किस चीज़ की कम्युनिकेशन हो रही है? ऑफ़र की। अभी हम एक्सेप्टेंस पे नहीं गए, हम ऑफ़र को पढ़ रहे हैं, ठीक है, कि ऑफ़र जब अगले बंदे की नॉलेज में आ गई तो क्या इसको कहा जाएगा कि कम्युनिकेट हो चुकी है। अब आगे बात आ गई रेवोकेशन। रिवोक करने से मुराद होता है ख़त्म कर देना। रेवोकेशन ऑफ प्रपोजल, ऑफ़र की रेवोकेशन, ऑफ़र को रिवोक करना, ख़त्म करना। क्या लिखा है जी इसमें? An offer may be revoked at any time before the communication of its acceptance is complete. भाई ये किसी भी टाइम पे आप इसको रिवोक कर सकते हो जब तक इसकी एक्सेप्टेंस ना हो। मतलब इसका क्या हुआ, अगले बंदे ने जब तक एक्सेप्ट नहीं किया आप इसको ख़त्म कर सकते हो। मैंने आपको ऑफ़र करवाई है, ठीक है, यही नान चने वाली एग्जांपल ले लें। एक गरीब बंदा था, मैंने उसे कहा कि भाई इधर आओ, तुम्हें मैं बीस रुपए के खिलाता हूँ। अभी उसने एक्सेप्ट नहीं आगे से किया, मैंने फ़ौरन कहा नहीं नहीं नहीं, रहने दो रहने दो रहने दो। मैंने क्या किया, एक्सेप्टेंस से पहले उसको रिवोक कर दिया, रिजेक्ट, ख़त्म हो गई ऑफर उसी टाइम पे। लेकिन अगर वो एक्सेप्ट कर ले फिर तो वो क्या बन गया, प्रॉमिस नहीं भाई रिवोक होता फिर। फिर दोनों बंदे प्लस अगर कंसिडरेशन भी हो वो तो एग्रीमेंट हो गया, प्लस इन्फोर्सिबिलिटी भी हो तो कॉन्ट्रैक्ट हो गया, और फंस गए अब आप, ठीक है। लेकिन अगर आप अगले शख्स के एक्सेप्ट करने से पहले पहले उसको खुद ही रिजेक्ट कर दो तो वो भी क्या होती है, रेवोकेशन ऑफ ऑफर होती है। यहाँ पे एग्जांपल देखें, अदील प्रपोजल, मतलब अदील क्या है यहाँ पे, ऑफरर। कौन है, ऑफरर है। बाय अ लेटर, लेटर भाई पुराने दौर में अभी तक हम जी रहे हैं, लेटर उसने एक पोस्ट कर दिया to sell his house to Jazib. Jazib साहब को उसने लेटर किया कि भाई मैं आपको अपना घर बेचना चाहता हूँ, ये ऑफर करवा दी है। लेट से इसमें कोई पैसे भी लिख दिए होंगे दस करोड़ रुपए का। Jazib intends to accept this offer but has not posted the letter of acceptance yet. Jazib का यही मूड है कि हाँ भाई मैं ख़रीद लूँगा इसको, लेकिन अभी तक उसने एक्सेप्ट नहीं की, लेटर नहीं आपको पोस्ट किया, तो भाई तब तक जो अदील है, ऑफर है, उसको रिजेक्ट रिवोक कर सकता है। वो उसको दोबारा से एक लेटर भेज दे कि भाई मैंने नहीं बेचना आपको। आगे बात समझ। लेटर का लिखा ईमेल कर लो, कॉल कर लो, बोल के कह लो, जो भी है। Example 18, Adeel proposes <clears throat> by a letter sent by post to sell his house to Jazib. Jazib has posted the acceptance. भाई जाजिब ने भी अपना जवाब आगे से भेज दिया, एक्सेप्ट कर लिया इसको, ठीक है। तो अब रिवोक नहीं हो सकती, एक्सेप्टेंस हो चुकी है। एक्सेप्टेंस होगी तो समझो प्रॉमिस हो गया, प्रॉमिस हो गया तो कंसिडरेशन के साथ एग्रीमेंट हो गया, एग्रीमेंट हो गया तो इन्फोर्सिबिलिटी के साथ कॉन्ट्रैक्ट हो गया, अब कोई पीछे नहीं आप जा सकते। है इसमें कोई सवाल? हाँ जी, चलें फिर आगे। <clears throat> मैनर ऑफ रेवोकेशन, किस किस तरह आप रिवोक कर सकते हो? मैनर्स ऑफ रेवोकेशन कि भाई अगर आपने रिवोक करना है, किस चीज़ को भला रिवोक करना है, प्रपोजल को या ऑफर को, ठीक है, तो उसके क्या तरीक़ाकार हैं। तीन चार इधर लिखे हुए हैं, एक दो और लिखने हैं आपने। ये चीज़ें लिख रहे हो ना आप लोग, क्योंकि बुक में ना ये कंप्लीट नहीं है, थोड़ी बहुत आगे पीछे हैं, तो उस हिसाब से।
रेवोकेशन को भाई ऑफरर रिजेक्ट कर सकता है, मतलब वो कर सकता है, रिवोक कर सकता है ऑफर को, लेकिन बिफोर, बिफोर क्या बोला है,
Before acceptance.
Acceptance, accept होने से पहले पहले आप उसको क्या करोगे, रिवोक कर सकते हो, ठीक है। ऑफरी भी कर सकता है भाई, ऑफरी भी,
कर सकते।
वो तो कर ही सकता है।
ऑफरी भी कर सकता है, जाहिर है उसके पास भी है, लेकिन उसको कब कंप्लीट समझा जाएगा, when it reaches offerer. कहने का मकसद क्या है कि उसकी रेवोकेशन को तब कंप्लीट तसव्वुर किया जाएगा जब उसकी जो रिजेक्शन है वो ऑफरर के पास पहुंच चुकी है, ठीक है। मतलब है क्या, उसने भी लेटर पोस्ट किया, जैसे ही ऑफरर के पास पहुंची है तो समझो कि ऑफर क्या होगी, रिवोक होगी दूसरी साइड से, ऑफरी की तरफ से। क्लियर है बात, सही है, ठीक है।
Yes, sir.
इसके अलावा भाई क्या लिखा हुआ है, by communication of notice of revocation by proposer, proposer to the other party. ये बेसिकली ना यही है, बाई ऑफरर वाला पॉइंट ही उन्होंने उधर इस तरह लिखा है, लेकिन ये थोड़ा आसान अल्फाज में है। उसके अलावा क्या है जी, lapse of time, lapse of भाई अगर टाइम कोई आपने कंडीशन लगाई हुई थी उसके अंदर कि आपने ऑफर को एक्सेप्ट करना है दस दिन के अंदर, जैसे हमने कहा जॉब ऑफर है, आपने कंडीशन क्या लगाई थी कि आपको जॉब ऑफर की जा रही है, आप आके हमें एज एन एम्प्लॉय ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन दस दिन के अंदर अंदर, पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपने आना है। तो अगर भाई पंद्रह दिन क्रॉस हो गए तो ख़त्म है, ऑटोमेटिकली क्या हो गया, रिवोक हो चुकी है। सही है, ये लिख लिया आपने पॉइंट, सही है। अब इसके आगे आप ज़रा इधर से देखें, जो हमने वो रीज़नेबल वाली बात की थी वो इधर भी उसने मेंशन की है। If no time is so prescribed, अगर टाइम प्रिस्क्राइब नहीं किया हुआ तो then क्या कंसिडर किया जाएगा, रीजनेबल टाइम। मतलब है कि अगर मिसाल के तौर पे आपने जॉब ऑफर कर दी है और लिखना भूल गए उसके अंदर कि पंद्रह दिन के अंदर है, अब वो बंदा दो साल नहीं आया आपके पास, दो साल बाद कहीं पे जॉब करता रहा, दो साल बाद जॉब से निकाला गया, वो आके कहता है यार आपने ऑफर की थी। भाई नहीं, रीज़नेबल टाइम दो साल तो नहीं ना होता, कि पंद्रह बीस पच्चीस तीस दिन ही होते हैं, ठीक है। तो अगर टाइम नहीं मेंशन किया गया तो उसका मतलब क्या है, रीज़नेबल टाइम। कंसिडरेशन मेंशन नहीं की गई तो मतलब है रीज़नेबल, प्लेस मेंशन नहीं की गई तो रीज़नेबल। जो भी चीज़ मेंशन ना ना हो, पहले आपके माइंड में क्या है कि रीज़नेबल की बात की गई है आपकी, ठीक है। Then जी अगर failure To fulfil condition. Conditional offer कल हमने पढ़ ली थी, ये वही चीज़ें अब इस तरह लिंक होती रहनी है। हमने कल पढ़ा था कि अगर आप अपनी ऑफ़र के अंदर कोई कंडीशन ऐड कर देते हो कि यार इसका फुलफिल होना ज़रूरी है, आपने अगर मुझे गंदम बेचनी है तो मेरे घर पे आके देनी है। अब अगर वो बंदा नहीं दे रहा, इसका मतलब उसने कंडीशन को फुलफिल, तो भाई ऑफ़र ख़त्म होगी ना।
नहीं किया।
हमने तो कहा था कि इस तरह करो। आपने किसी को ऑफ़र कोई जॉब की लेट से और आपने उसको कहा कि इसकी एक्सेप्टेंस ईमेल के थ्रू करनी है, किसके थ्रू? और किसी मोड के थ्रू नहीं करनी, ईमेल के थ्रू करनी है। कंडीशन थी ये भी, अगर ना की जाए तो रिवोक होगी भाई। ठीक हो गया। Then आगे आ जाएं, इसमें उसने एक वर्ड लिखा है precedent to acceptance, fulfil a condition precedent to acceptance, सही है। उसका मतलब मुश्किल कोई नहीं है, उसका मतलब यही है कि एक्सेप्टेंस के साथ जो अटैच की गई थी कंडीशन, ठीक है, कि भाई ये होगा तो एक्सेप्टेंस होगी वरना नहीं होगी, ठीक है। अच्छा, then आगे जी बाय the death और insanity of proposer. Death और
इंसैनिटी।
इंसैनिटी का मतलब क्या होता है?
बीमारी?
पागलपन।
अजीब हो जाए।
नहीं, आपकी बात नहीं हो रही। ऑफरर या प्रपोजर, भाई अगर प्रपोजर की वफात हो गई है या ऑफरर, प्रपोजर भी वही है,
प्रपोजल?
यस सर।
ऑफरर भी वही है, प्रोमिसर भी वही है। अगर भाई ऑफरर की वफात हो गई है या इंसैनिटी मतलब पागल हो गया है वो, तो फिर भी आपकी जाहिर है जो इस बंदे ने ऑफ़र किया वही पागल हो गया, मर गया, तो ऑफ़र कौन करेगा पूरी। लेकिन इसके अंदर थोड़ा सा एक मसला है, मसला ये ज़रा इधर से पढ़ें, इसको साथ साथ बुक को अंडरलाइन करें। By the death or insanity of proposer, if the fact of his death or insanity comes to the knowledge of acceptor. Acceptor से मुराद यहाँ पे ऑफरी, सही है ना, एक्सेप्टर जिसने एक्सेप्ट करना है। बिफोर एक्सेप्टेंस, भाई अगर उसकी वफात की या पागल होने की खबर उस बंदे को एक्सेप्टेंस से पहले मिल गई हो, ठीक है, मिसाल के तौर पे मिस्टर ए है, उसने मिस्टर बी को कहा कि मैं आपको अपनी बाइक बेचना चाहता हूँ एक लाख रुपए की, ठीक है। अब अभी तक अगले बंदे ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया, उसने कहा कि आप दस दिन के अंदर रिप्लाई कर सकते हो मेरी बात का, टाइम भी एक अलाउ कर दिया। उसने कहा चलो यार करते हैं। सातवें आठवें दिन जब उस बंदे ने रिप्लाई करना था, उससे पहले उसकी होगी डेथ, ऑफरर की डेथ होगी, लेकिन उसको इस बात का इल्म नहीं है ऑफरी को, उसको नहीं पता है फोत हो गया। उसने एक्सेप्ट की है, ईमेल कर दी या लेटर लिख दिया या खुद आ गया कि भाई आगे जाके देखा जी जनाजा लगा हुआ है, बर्फ़ लगी हुई है, ठीक है,
तो केस कर
क्या हुआ?
मैंने कहा वो केस का
केस नहीं यहाँ पे कर सकता ना, क्योंकि उसने जो एक्सेप्ट किया है उसके उससे पहले नॉलेज ही नहीं हुई तो वो बंदा फोत हो चुका था। अगर उसको पता होता, ठीक है, तो फिर ये मसला होना था। ठीक है भाई, यहाँ पे आ जाएं आप कि by the death or insanity of proposer if the fact of his death or insanity comes to the knowledge of acceptor before acceptance, कि भाई अगर एक्सेप्टेंस से पहले उसकी नॉलेज में आ गया तो नॉलेज वो ऑफर क्या होगी, रिवोक होगी। लेकिन अगर उसको पता ना हो तो फिर क्या हो जाता है, फिर भाई उसके जो लीगल हेयर्स हैं मरने वाले के या पागल होने वाले के, पागल होने से मुराद ये है ना कि वो खुद कुछ नहीं कर सकता, तो जो बंदा पागल हो गया उसके जो लीगल वुरसा हैं वो उस चीज़ को फुलफिल करेंगे। क्लियर है बात? एग्जाम्पल नीचे पढ़ें, एग्जाम्पल इसकी आप आ जाएं यहाँ पे 23 पे आ जाओ आप, example number 23। Zain offered Dawood his car for 3 million on fifteenth January. 15 जनवरी को भाई ऑफर की गई कि आप मेरी गाड़ी खरीद सकते हो, कितने की? 3 मिलियन की, सही है। जैन साहब ऑफर करके ही घबरा के फोत हो गए 18 जनवरी को। Zain died on eighteenth January. Dawood साहब ने एक्सेप्ट किया जैन की offer on twentieth January when he became aware of his death. जब उस, उसको उसकी डेथ का इल्म हुआ तब उसने, मतलब कि 20 जनवरी को जाके उसको पता लगा कि वो बंदा फोत हो चुका है, उसने उसको क्या किया, एक्सेप्ट कर लिया। अब हमने पीछे क्या पढ़ा है कि if death or insanity comes to knowledge of acceptor before acceptance, भाई एक्सेप्टेंस होने से पहले उसको पता लग गया कि वो मर चुका है, तो अब किस चीज़ से वो लेना है, वो तो जानबूझ के फिर पंगा ले रहा है ना उसके लीगल वुरसा के साथ। तो यहाँ पे क्या होगा, ऑफर आपकी क्या होगी, टर्मिनेट हो जाएगी। क्लियर है बात? ठीक है। दूसरी एग्जाम्पल पढ़ें, Zain offered Dawood his car for 3 million on 15 January. Zain died on 18 January. Dawood accepted Zain's offer on 20th January in ignorance of the fact of Zain's death. उसको नहीं पता कि जैन फोत हो चुका है, उसने उसको एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है, उसके घर गया है तो वो आगे फोत हो चुका था, लेकिन उसकी नॉलेज में नहीं था। अब इस केस में क्या होगा, लीगल जो हेयर्स हैं आपके, लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो लायबल होंगे कि उसको गाड़ी बेचें, 3 मिलियन उससे लें, उसको गाड़ी बेचें। क्लियर होगी बात? तो हम किस नतीजे पे पहुंचे हैं कि अगर डेथ हो जाए या इंसैनिटी हो जाए ऑफरर की, तो ऑफर आपकी रिवोक हो जाती है, प्रोवाइडेड ये कि उस की बात की नॉलेज एक्सेप्टेंस होने से पहले हो गई ऑफरी को। ठीक है, ऑफरी कह लो, प्रपोजी कह लो, प्रोमिसी कह लो, एक्सेप्टर कह लो, एक ही चीज़ है सर। सही है भाई। देन अगला पॉइंट आ गया कि <clears throat> if acceptance not in prescribed mode, offeror may reject offer, reject या रिवोक। क्या मतलब बनता है जी? <clears throat> क्या आपने अगर कोई प्रिस्क्राइब प्रिस्क्राइब से मुराद क्या होता है कि आपने स्पेसिफिकली मेंशन किया था कि भाई इस तरह ही तुमने सिर्फ एक्सेप्टेंस करनी है, ठीक है, और वो उस मोड में ना हो, हमने कहा कि भाई ईमेल के थ्रू ही जवाब आपका आना चाहिए, ईमेल के थ्रू नहीं आया, तो फिर भी रिवोक मे का वर्ड आ गया। क्या वर्ड है? अब ऑफरर के पास चॉइस है कि वो उसको रिवोक कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता, दोनों ऑप्शंस हैं उसके बाद। यहाँ पे देखें हमने आगे कुछ नहीं इस तरह का लिखा मे वाला, हमने सिंपल कहा कि अगर फुलफिल कंडीशन ना हो तो सीधी सीधी बात है कि भाई वो कहानी ख़त्म होगी। लेकिन यहाँ पे कंडीशन तो है, लेकिन सिर्फ कौन सी कंडीशन है? मोड। मोड ऑफ एक्सेप्टेंस का मतलब क्या होता है? मोबाइल के थ्रू, कॉल के थ्रू, मैसेज के थ्रू, ईमेल के थ्रू, लेटर के थ्रू, बोल के, ये मोड है। सिर्फ एक्सेप्टेंस मोड को उन्होंने अलग से मेंशन कर दिया है। है ये भी एक कंडीशन, लेकिन ये अलग से एक कंडीशन है। इसके अलावा कोई भी कंडीशन हो वो अगर फुलफिल नहीं होती तो भाई सीधा सीधा हिसाब है, रिवोक है ऑफर। लेकिन अगर ये वाली कंडीशन थी कि प्रिस्क्राइब्ड मोड में करो और वो उस मोड में नहीं हुई तो ऑफरर मे रिजेक्ट ऑफर। आगे समझ, इसका मतलब एक्सेप्ट भी कर सकता है, उसको नहीं मसला तो खैर है। लेकिन आगे एक और चीज़ है, आफ्टर गिविंग जस्टिफिकेशन। जस्टिफिकेशन किस चीज़ की? रिजेक्शन की। उसको जस्टिफाई ज़रूर करेगा कि भाई मैं आपको क्यों रिजेक्ट कर रहा हूँ। इधर हमने लिखा है कुछ जस्टिफिकेशन की बात, इधर भाई सीधा सीधा ख़त्म, कंडीशन लगाई थी नहीं फुलफिल की, बात ख़त्म होगी। लेकिन अगर प्रिस्क्राइब्ड मोड वाली कंडीशन होती उसके अंदर आपको एक्सेप्टेंस उस वे में नहीं हुई तो ऑफरर उसको रिजेक्ट कर सकता है। अगर करेगा तो सारा रीज़न भी बताएगा कि भाई ये तुमने हरकत की है, मैंने तुम्हें कहा भी था लेकिन तुमने फिर भी उस तरह किया, मैं इसलिए रिजेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे कानून कहता है कि भाई उसको रीज़न बताओ, इतना जुल्म ना करो उस पर। मोड है ना कि मोड कोई और भी हो सकता है, ठीक है। अच्छा अगर मोड कोई भी ना बताया होता फिर क्या होता?
फिर उसे एक्सेप्ट करनी पड़ेगी।
करनी पड़ती है रीज़नेबल मोड, सही है। फिर आपने देखना था कि क्या वो रीज़नेबल मोड में एक्सेप्ट हुई है चीज़ या नहीं हुई। ओके जी।
यस
then जी इसके बाद हमें एक पता है चीज़ का, काउंटर ऑफर का। काउंटर ऑफर क्या होती है?
ऑफर के बदले में ऑफर देते हैं।
ऑफर के बदले में आगे से एक ऑफर आ जाए, इससे क्या होता है, it cancels दी, मतलब ओरिजिनल ऑफर आपकी रिवोक होगी, पढ़ा हुआ है हमने, ठीक है। ये भी एक तरीका है। एक और चीज़ होता है ये रिवोक करने की, सब्सिक्वेंट। सब्सिक्वेंट किसको कहते हैं?
बाद में आने
बाद में जो होती है चीज़, इलीगैलिटी और डिस्ट्रक्शन।
ऑफ ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट से मुराद क्या है? वो चीज़ जो ऑफर की जा रही है। सब्सिक्वेंट इलीगैलिटी और डिस्ट्रक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट। भाई आपने एक चीज़ ऑफर की थी, आपने कहा कि मैं आपको ये घर बेचूंगा एक करोड़ रुपए का, ठीक है, हफ्ते के अंदर अंदर आप इसको एक्सेप्ट कर सकते हो। अच्छा, ये सब्सिक्वेंट किसके किसके बाद की बात हो रही है?
ऑफर देने के बाद।
ऑफर देने के बाद की बात हो रही है, एक्सेप्टेंस के बाद की नहीं, क्योंकि ये तो बातें ही हो रही है ना, ये सारा कुछ हो रहा है कि एक्सेप्टेंस से पहले। एक्सेप्टेंस के बाद भाई कोई रिवोक नहीं होता। एक्सेप्टेंस के बाद आपको पता है प्रॉमिस बन जाता है, प्रॉमिस एग्रीमेंट हो जाता है, एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, फिर तो है नहीं ना, ब्रीच होगा वो। ये बात हो रही है कि ऑफर के बाद, अभी आपने ऑफर करवाई थी, आपने लेट से थोड़ा सा टाइम दे दिया, दो चार दिन का, महीने का, कि इसके अंदर हम करेंगे इसको कंप्लीट, लेकिन वो क्या हुआ, घर का आपने ऑफर की थी, जलजला आ गया, घर गिर गया। अब वो ऑब्जेक्ट जो था उसकी क्या होगी, डिस्ट्रक्शन होगी, ख़त्म हो गया ऑब्जेक्ट, तो ऑफर भी क्या होगी, ख़त्म होगी, ठीक है। अब ये नहीं वो आपको कह सकता दूसरा घर दो, भाई उस घर की बात हुई थी ना, वो तो घर गिर गया और ये मेरे इख्तियार में भी नहीं था, गिर गया वो घर।
सर फिर वो क्या ज़मीन दे दो।
नहीं, ऑफ़र किस चीज़ की थी? सर्टन एंड डेफिनेट घर की ऑफ़र थी ना, ये तो नहीं बात हुई थी कि इस जगह पे जो भी पड़ा हुआ है वो आपने देना है मुझे। आप देखो एक चीज़ एक करोड़ रुपए का घर आपको मिल रहा था, बेवकूफ़ होकर पाँच मरले की ज़मीन लोगे आप उसके चक्कर में, एक करोड़ रुपए में आपने पूरा घर लेना था ना बना बनाया, तो मेरे ख्याल में आप नहीं हो बेवकूफ़ अब्दुल सबूर, ठीक है। तो भाई डिस्ट्रक्शन अगर हो जाए ऑब्जेक्ट की तो ख़त्म होगी ऑफ़र। इलीगैलिटी से मुराद क्या है कि जिस वक्त आपने ऑफ़र करवाई थी वो चीज़ लीगल थी, कानूनी थी, लेकिन वो इलीगल होगी बाद में। मिसाल के तौर पे एक्सपोर्ट आप करते हो, एक्सपोर्ट का पता है ना, पाकिस्तान से जो बाहर चीज़ें जाती हैं, गंदम आप एक्सपोर्ट करते हो, लेकिन <clears throat> मुल्क में हालात आगे जिस तरह का आटा सिस्टम अब इस वक्त चल रहा है, मुल्क में गंदम नहीं है। आपने किसी बाहर के मुल्क के किसी बंदे को कहा था या किसी दूसरे सूबे के बंदे को, लेट से कह दें पंजाब से आपने कहा के पी के मैंने गंदम भेजनी है, मैं इतने मिलियन टन आपको गंदम भेजूँगा, ठीक है, बहुत बड़े आप फार्मर हो। हुआ यह कि गवर्नमेंट ने आपकी ऑफ़र करने के पंद्रह दिन बाद ही, अभी वो टाइम नहीं आया था उसको डिलीवर करने का, पंद्रह दिन बाद गवर्नमेंट ने क्या कहा कि भाई बैन हो गई है, पंजाब की जो गंदम है वो के पी के नहीं जा सकती, के पी के वाली उधर नहीं जा सकती, मतलब उन्होंने कहा कि इलीगल है। अब जब आपने ऑफ़र की थी उस वक्त तो इलीगल नहीं था, बाद में इलीगल होगी ये काम। तो जैसे इलीगल हुआ ऑफ़र, क्योंकि आपके इख्तियार में नहीं है, दोनों चीज़ें आपके इख्तियार में नहीं है, या तो आपने तोड़ी हो चीज़ या आपने कानून, आपने तो नहीं कानून बनाना, कानून कौन बनाता है?
गवर्नमेंट।
एम एन एस तो बनाते हैं, उस इदारे का क्या नाम है?
हाँ।
कौमी असेंबली।
सुप्रीम कोर्ट नहीं बनाती भाई, <clears throat> पार्लियामेंट बनाती है। पार्लियामेंट के दो हिस्से हैं, एक नेशनल असम्बली और एक सेनेट, सही है। ये कानून बनाते हैं। सुप्रीम कोर्ट का काम कानून नहीं बनाना, कानून की तशरीह करना है, ठीक हो गया। <clears throat> तो भाई लीगल या इलीगल कौन करता है? वो गवर्नमेंट करती है, आपके इख्तियार में नहीं है। चीज़ का तबाह है ना, मर जाना, आपने कहा एक घोड़ा आपको मैं बेचूंगा पंद्रह दिन बाद, मर गया भाई घोड़ा, डिस्ट्रक्शन होगी घोड़े की, सही है। तो अब ऑफ़र क्या होगी? रिवोक होगी। अब वो आके आपको कह नहीं सकता कि यार मुझे अब नया घोड़ा दो।
तो अगर वो एक्सेप्ट होगी तो फिर घोड़े की, मतलब घोड़े की ऑफर की है ना, घोड़ा मर गया तो अगले ने एक्सेप्ट कर ली।
क्या चीज़?
फिर उसकी डेड बॉडी दे।
मतलब मर गया है और उसने कहा कि मरा हुआ है मुझे दे दो।
जिंदा था ऑफर, जिंदा था
वही सर डेथ और इनसैनिटी वाली बात है।
और उसने
एक्सेप्ट कर
यहाँ पे हमने पहले ही कहा ना कि हम अभी एक्सेप्टेंस से पहले की बात कर रहे हैं,
एक्सेप्ट कर लिया।
बाद में तो हो ही सकता है एक्सेप्ट।
बाद वाली वैसे बाद में हमने करनी है, लेकिन
एक्सेप्ट किया है, वो घर गया, वो मरा पड़ा है।
ठीक चलो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन वो हमने अभी अभी हम क्योंकि पढ़ रहे हैं सिर्फ ऑफर को, अभी हम एक्सेप्टेंस को पढ़ नहीं रहे, लेकिन चलो, लेकिन इस केस में पता क्या होगा, अभी जो बता देते हैं आपको भाई, चाहे ऑफर के अंदर दौरान आपका मर जाए या इलीगल हो जाए, चाहे आपका एक्सेप्टेंस के बाद हो जाए, चाहे कॉन्ट्रैक्ट के बाद भी हो जाए, ख़त्म हो जाता है, आप इन्फोर्स उसको नहीं कर सकते, ठीक है। ये पॉइंट आगे जाके हमने करना था वैसे डिस्कस। तो अगर आपका ऑब्जेक्ट ड्यूरिंग ऑफर ख़त्म हो जाए, मर जाए, इलीगल हो जाए, एक्सेप्टेंस के बाद हो जाए या कॉन्ट्रैक्ट पूरा होने के बाद भी हो जाए, ठीक है, तो वो ख़त्म हो गई है, सही है। दोनों पार्टीज जो जिम्मेदार नहीं है उस चीज़ के। हाँ जी भाई, क्लियर है बात? चलें, ये सारे पाँच सात पॉइंट थे, लिख लिए हैं, देख लो, अगर नहीं लिखे तो इसको मेंशन कर लें। आपका जो है बाई ऑफर वाला इन्होंने मेंशन किया हुआ है, बाई ऑफरी वाला आप लिख लो यहाँ पे बुक में। उसके बाद लैप्स ऑफ टाइम वाला है, कंडीशन वाला है, डेथ इंसैनिटी वाला है, प्रिस्क्राइब्ड मोड वाला।
सब्सिक्वेंट का क्या था?
सब्सिक्वेंट का मतलब बाद में, ऑफर होने के बाद, ऑफर कर दी थी, मतलब आज की डेट में मैंने आपको ऑफर किया कि पंद्रह दिन बाद आपको घोड़ा मिल जाएगा, अब इससे अगले दिन, इससे अगले दिन, उससे अगले दिन, पंद्रह दिन के अंदर घोड़ा मर जाए तो ऑफर क्या होगी है, रिवोक। सब्सिक्वेंट का मतलब क्या है, उस टाइम के बाद की जो चीज़, उस मोमेंट ऑफ टाइम के बाद। हाँ जी, ओके सिस्टम भाई लिख लिया ना ये अगले पॉइंट, तीन पॉइंट्स एक्स्ट्रा, बाय ऑफरी वाला, acceptance not in prescribed mode और सब्सिक्वेंट इलीगैलिटी और डिस्ट्रक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल्स इधर से साथ देख लें, एक बार थोड़ा मजीद कर लेते हैं क्लियर। एग्जाम्पल 19 वाली बात आ गई जी, इसमें क्या है, Azam at an auction gives the highest bid to buy Babar's goods. भाई बाबर की चीज़ें ख़रीदनी थी हमने, आज़म साहब ने कहा कि बाप बेटे को लड़ा दिया इन्होंने, ठीक है। He withdraws the bid before fall of hammer. आपको पता है थोड़ा वन टू थ्री करके फिर फाइनल एक बार थोड़ा लगता है, ठीक है भाई। वो होने से पहले पहले उसने कहा नहीं नहीं मैंने नहीं खरीदना, उसने अपनी जो ऑफर थी एक्सेप्टेंस होने से पहले पहले क्या कर दी है, रिजेक्ट, तो ये भी रिवोक है। क्लियर है? आप अपनी ऑफर कोई कर सकते हो ना, अभी तो एक्सेप्ट ही नहीं हुई, आपने वैसे ही बात की है कि भाई मैं ये चीज़ खरीदना चाहता हूँ, उसने अभी आगे से एक्सेप्ट नहीं किया, आपने साथ ही कहा नहीं नहीं मैंने नहीं खरीदनी, तो कोई मसला नहीं है। एक्सेप्टेंस के बाद प्रॉमिस बनता है, एक्सेप्टेंस से पहले ऑफर को आप खुद भी रिजेक्ट कर सकते हो। ओके, आगे समझ असदुल्ला। नेक्स्ट आ रहे हैं जी example twenty. Amir offers to sell his cycle to Ghalib and keeps the offer open for ten days. दस दिन के लिए भाई आपके पास ऑफर है, दस दिन में आप पैसे लाओ खरीद लो। Ghalib accept the offer in ten days, Ghalib does not है बल्कि does not accept the offer in ten day, बस दस दिन के अंदर नहीं की, बारहवें दिन आ गया, पंद्रहवें दिन आ गया, ख़त्म हो गई कहानी, ये जो लैप्स ऑफ टाइम वाली। Then ji Maria applied for shares of a company in June. Shares का आप लोगों को है idea, shares issuance for cash, ठीक है, कौन कौन से तरीकों से होते हैं,
वो बहुत सारा है। तो ਛੱਡੋ ਪਰ वो I to B I to B की बात।
ਛੱਡੋ ਪਰੇ, हो गया, हो गया, क्लियर है। तीन तरीके थे, आईपीओ, प्राइवेट प्लेसमेंट और राइट इशू, ठीक है। अच्छा, तो भाई मारिया साहब ने भी अप्लाई किए शेयर्स जून के अंदर, जून के अंदर अप्लाई किया तो जाहिर है कोई जून नहीं तो मैक्सिमम जुलाई में मिल जाने चाहिए लॉजिकली, इतना टाइम नहीं लगता असल में, तो उसी डे पे मिल जाते हैं <clears throat> practically. But allotment was made in November, भाई नवंबर के अंदर जाके अलॉटमेंट हुई है, मतलब तकरीबन चार पाँच महीनों बाद, ठीक है, इतना लंबा टाइम नहीं लगता। Maria refuse to accept the shares, Maria ने कहा कि भाई मैंने नहीं अब खरीदने। It was held that Maria could refuse to take shares because the time had lapsed after the expiry of a reasonable time. Offer lapse कर चुकी है, ठीक है, आइए इस बात की समझ। अब इसमें देखो उन्होंने कोई टाइम नहीं बताया, लेकिन थोड़ा सा वैसे ये है कि इसमें आपको फिर आइडिया ये भी होना चाहिए ना कि शेयर्स इशुएंस कितनी की देर में होते हैं, या तो वो कहीं पे कॉन्सेप्ट बताया हो, उन्होंने एग्जाम्पल तो डाल दिए। तो शेयर्स इशुएंस भाई दो चार दिन में हो जाते हैं प्रैक्टिकली आम हालात में, सही है। पाँच महीने लग गए हैं तो इसका मतलब है रीजनेबल टाइम से बहुत गेम बाहर की निकल गई है। अब जाहिर है वो आगे से रिजेक्ट कर सकती है। क्लियर है?
यस।
Then आगे twenty two, Jazib offers to sell his scooter to Babar for forty thousand if Babar joins the ABC club. कोई एबीसी क्लब है भाई, अगर वो उसको ज्वाइन करता है विद विद इन अ वीक, एक हफ्ते के अंदर, सात दिन के अंदर अंदर अगर आप एबीसी क्लब को ज्वाइन करते हो तो मैं आपको अपनी बाइक बेच दूंगा चालीस हज़ार में। Babar did not join the club within a week, Babar साहब ने ज्वाइन नहीं किया, ठीक है, तो क्या होगा अब, ऑफर स्टैंड्स टर्मिनेटेड। ये वाला सीन था ये, failure to fulfil condition, condition लगी थी एबीसी क्लब को ज्वाइन करो then जाके आपको बेचेंगे। एग्जाम्पल ट्वेंटी थ्री,
हो गई ट्वेंटी फोर।
ट्वेंटी फोर भी हो गई है, ठीक है। हाँ जी, इसमें है अभी तक कोई सवाल तो बताएं।
नो।
कोई सवाल नहीं। अच्छा, नीचे कुछ एडिशनल पॉइंट्स हैं, ये जनरल सी बातें हैं, पता है आप लोगों को। पहली बात क्या है, an offer is also terminated by non acceptance और रिजेक्शन। ये तो जाहिर है कि आप किसी को ऑफर करते हो, आगे से वो रिजेक्ट कर दे तो ऑफर ख़त्म होगी ना, या वो नॉन एक्सेप्टेंस भी हो सकती है। अच्छा, यहाँ पे आप लिखो, ये नीचे जाके वैसे पढ़ेंगे, <clears throat> negative confirmation is not acceptance. ये इधर लिख लो पॉइंट, मैं बताता हूँ ये होता क्या है। Negative confirmation is not acceptance. क्या लिखा है भाई? Negative confirmation is not acceptance. Confirmation से मुराद है कि आगे से वो बंदा आपकी बात को कंफर्म कर दे, आपने उसको ऑफर की है, वो आगे से अगर कंफर्म कर दे तो ये इसको कंफर्मेशन कहते हैं। नेगेटिव कंफर्मेशन से मुराद क्या है? नेगेटिव कंफर्मेशन ये है कि आप किसी को ऑफर करते हो और आप उसे कहो कि भाई दस दिन के अंदर अंदर इसको एक्सेप्ट या रिजेक्ट करो, अगर आपने रिजेक्ट ना किया तो मैं समझूंगा एक्सेप्ट हो गई है। इस तरह भी हो सकता है ना प्रैक्टिकल लाइफ में कि भाई दो घंटे का टाइम है तुम्हारे पास, ये मैं तुम्हें चीज़ बेचना चाह रहा हूँ या ये तुम मुझे बेचना चाह रहे हो, अगर तुम रिजेक्ट कर दोगे तो ठीक है, वरना मैं समझूंगा कि क्या है ये, ये इसको कहते हैं नेगेटिव कंफर्मेशन। आप इस तरह कंडीशन नहीं लगा सकते उसके ऊपर, क्योंकि एक्सेप्टेंस अनकंडीशनल होनी चाहिए। उसके ऊपर आप ये कंडीशन नहीं लगा सकते कि अगर आपने एक्सेप्ट ना की तो मैं इसे रिजेक्ट समझूंगा, या अगर आपने रिजेक्ट ना की तो मैं इसको एक्सेप्ट समझूंगा। ये बात वो यहाँ पे कहना चाह रहा है कि an offer is also terminated by non acceptance. अब जो नॉन एक्सेप्टेंस है ना वो प्रॉपर होनी चाहिए, वो रिजेक्शन की सूरत में होनी चाहिए। ठीक हो गया, क्लियर है भाई? Then दूसरा पॉइंट क्या है, an offer is also terminated by counter offer, वो हमने यहाँ पे लिख दिया है। ये इधर से कुछ पॉइंट है ना, उधर आए। Then an offer once accepted becomes a contract. Basically पहले वो प्रॉमिस बनता है, उन्होंने अगले सारे स्टेप्स क्रॉस कर दिए हैं कि प्रॉमिस भी बन गया, इन्फोर्सिबिलिटी भी होगी तो कॉन्ट्रैक्ट बन गया। तो भाई अगर एक ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया जाए और वो कॉन्ट्रैक्ट प्रॉमिस बन जाए तो वो कैन not be revoked. आगे आप लिख लें मज़ीद अगर आपको क्लैरिटी के लिए, provided that consideration and enforceability are effective. ये आगे ना इसके लाइन लिख लो, प्रोवाइडेड के consideration and enforceability are effective, कि वो दोनों चीज़ें रिक्वायरमेंट पूरी हो गई है। ये आप यहाँ पे अजम्पशन ले रहे हो ना, तभी तो उसको आप कॉन्ट्रैक्ट कह रहे हो।
क्या sir?
Provided that consideration and enforceability are effective, मतलब इसका क्या है, उसने सिंपल सी बात कर दी है कि भाई offer once accepted becomes a contract, लेकिन हमें पता है कि नहीं, वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनता, वो क्या बनता होता है, प्रॉमिस बनता है। प्रॉमिस बनता है प्लस उसके अंदर फिर कंसिडरेशन डालनी पड़ती है, फिर वो बन जाता है एग्रीमेंट, प्लस उसके अंदर इन्फोर्सेबल, फिर वो जाके बनता है कॉन्ट्रैक्ट। तो आपने ना पूरी लाइन को लेके चलना है। ये इसलिए लिखवाया कि कंफ्यूज ना हो कि उसने ऑफर को डायरेक्ट वो क्यों बना दिया।
एग्जाम्पल 25 में वो रिजेक्शन वाली बात सिंपल सी है। Amir offers to sells his cycle to Ghalib and keeps the offer open for ten days. भाई दस दिन के अंदर अंदर आप खरीद सकते हो। गालिब साहब ने तीसरे दिन ही इनकार कर दिया, तो ऑफर क्या होगी है, रिवोक होगी भाई। उससे next Wajid offer to sell a farm to Hamid for one thousand. One thousand पे भाई फार्म हाउस आप ये ख़रीद लो मेरा, ठीक है, वन थाउजेंड मिलियन कर लो यहाँ पे। Hamid offered rupees nine fifty, bargain हो गया, काउंटर ऑफर आ गई। हामिद साहब ने कहा हज़ार रुपये में, उसने आगे से कहा साढ़े नौ सौ में। काउंटर ऑफर कैंसिल दी, पहली वाली भाई रिवोक हो चुकी है, यही लिखा है। वाज, वाजिद ने भी रिफ्यूज़ कर दिया। सब्सिक्वेंटली हामिद ऑफर्ड वन थाउजेंड, बाद में हामिद साहब ने कहा चलो यार हज़ार रुपये ही दे देता हूँ, क्या करें अब। अब ये हामिद की तरफ से ऑफर आएगी, बात समझ रहे हैं? देखो कौन बंदे हैं दोनों, हामिद और
वाजिद।
हम इधर वाजिद।
लेट से मिस्टर ए है, उसने बी को कहा कि आप ये चीज़ खरीद लो,
हज़ार।
मैं आपको हज़ार रुपया देता हूँ, आपकी चीज़ खरीद लेता हूँ, ठीक है। इसने आगे से कहा कि नहीं भाई ग्यारह सौ रुपया दो मुझे, फिर मैं आपको ये वाली चीज़ बेचूंगा। इसने इसको क्या किया, कैंसिल, पिछली कैंसिल, अब ये स्टैंड कर रही है, ठीक है।
कैंसिल कर
आगे से क्या हुआ, लेट से इसने भी रिफ्यूज़ कर दिया कि नहीं भाई ग्यारह सौ से मैंने नहीं खरीदना। अब ये वाली ऑफर भी क्या होगी, रिजेक्शन की वजह से रिवोक होगी। थोड़ी देर बाद इसने कहा अच्छा लाओ यार ग्यारह सौ रुपया एक्सेप्ट करता हूँ। क्या ये एक्सेप्ट कर सकता है? ऑफ़र तो है ही नहीं, ऑफ़र ख़त्म हो चुकी है ना। अब ऑफ़र इसकी वजह तरफ से गई है दोबारा, अब उसकी मर्ज़ी है। वो कई बार होता है उसको पता लगता है अच्छा इसे ज़रूरत, वो कहेगा नहीं बारह सौ दो। ऐसे ही होता है ना आम मार्केट के अंदर, आप अक्सर कहते हो कि यार किसी पठान के साथ बहस कर रहे थे, यार ये शूज़ कितने के बेचने हैं, बड़ी बहस के बाद हज़ार रुपये में पहुँचे हैं, ठीक है। आपने कहा अच्छा चलो ना मैं आगे से होके आता हूँ, आगे से होके आए हैं, आपने कहा हज़ार रुपये के, वो कहेगा नहीं भैया पंद्रह सौ के हो जाते इस तरह, ठीक है। तो प्रैक्टिकल उन्होंने सारे फिर सिनेरियो में बताए हैं कि भाई ऑफ़र जिस तरह की होती है आपने वही वाली एक्सेप्ट करनी है। अगर उसके अंदर चेंज आ जाए तो उसको काउंटर कहते हैं, काउंटर हो जाए तो पहले वाली ख़त्म होगी, पहले वाली ख़त्म होगी तो नेक्स्ट वाली स्टार्ट होगी, अब नेक्स्ट वाली एक्सेप्ट होगी। क्लियर है बात? तो ये आपका यहाँ पे चलें, बहुत है आज के लिए। कोई सवाल है तो बताएं, कोई समझ आ रही है चीज़ें या कोई नहीं? ठीक है जी, फिर चलें, अल्लाह हाफिज़।